Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं टूल इंजीनियरिंग जो विषय है, ये BTEUP के अंतर्गत मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जो प्रोडक्शन स्पेशलाइजेशन है उसके 6th सेमेस्टर का एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है। तो इसमें बच्चों टूल इंजीनियरिंग के यदि हम सिलेबस की बात करें तो इसमें टोटल 3 यूनिट्स या 3 चैप्टर आप कह सकते हैं जिसमें पूरा का पूरा सिलेबस बटा हुआ है या डिवाइडेड है। ये जो चैप्टर है, ये आपका विषय है टूल इंजीनियरिंग, ये प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी जो आपने पढ़ा था उससे कुछ कुछ मिलता जुलता, यानी उसके कुछ कॉन्सेप्ट इसमें यूज होंगे और उसके बाद कुछ एडवांस चीज़ों की इसमें बात की गई है, जैसे जिग एंड फिक्सचर्स और उनकी डिजाइन के बारे में, जो कि हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो सिलेबस के अनुसार हम बात करेंगे। Chapter 1 में जो सिलेबस है वो अभी आप सामने देख पा रहे हैं। सिले ये जो पहला चैप्टर है उसका टाइटल है Cutting Tools, यानी कि कटाई औजार। सिलेबस में आप देख पा रहे हैं कि mechanical property and uses of high speed steel, stellite, cemented carbide, ceramics, diamond, study of commercially available cutting tools, tool geometry of single point cutting tools, multi point cutting tools, reamer, drill, milling cutter, throw away insert, chip breaker, tool and cutter maintenance, regrinding and lapping of tools. ये सारा इसमें आपके सिलेबस में निर्धारित है। तो सिलेबस के अनुसार हम चलेंगे, जो हम हमेशा करते हैं, शब्द को समझेंगे, उसका मीनिंग जानेंगे और उसके बाद फिर कोरिलेट करते हुए हम आगे बढ़ते जाएंगे। डायग्राम पर हम विशेष ध्यान देंगे जहां जहां डायग्राम है, और जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं मैं उनसे ज़रूर कहूंगा कि नोट्स बनाते वक्त नोट्स सबको बनाने हैं। आप जब बना रहे हैं तो इंग्लिश के शब्दों को अवॉइड नहीं करना है, हिंदी के साथ साथ इंग्लिश के वर्ड्स आपको ज़रूर लिखना है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं बिना देरी किए टॉपिक से। सिलेबस के अनुसार सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कटाई औजार यानी Cutting Tool. Cutting Tool को हिंदी में कहते हैं कटाई औजार। तो बच्चों कटाई औजार क्या होता है? ऐसा टूल जिसकी सहायता से कारखंड या वर्क पीस में से धातु को काटकर अलग किया जाता है या धातु को काटा जाता है, वो कहलाता है कटाई औजार या फिर Cutting Tool. अब ये Cutting Tool कितने प्रकार के होते हैं, तो टाइप्स ऑफ Cutting Tool की बात हो रही है। तो Cutting Tool या कटाई औजार दो प्रकार के होते हैं, जो कि आप पहले भी पढ़ चुके हैं। एकल बिंदु कटाई औजार जिसे अंग्रेजी में कहते हैं single point cutting tool, और दूसरा होता है बहुबिंदु कटाई औजार यानी कि multi point cutting tool. तो पहला जो एकल बिंदु कटाई औजार है, आपको पता है कि ऐसा कटाई औजार जिसमें एकल किनारा यानी सिंगल एज होती है और उसी के द्वारा कटाई की जाती है, तो वो कहलाता है single point cutting tool, या फिर हम इसको कहते हैं एकल बिंदु कटाई औजार। तो एकल बिंदु या बिंदु की जगह एज शब्द का प्रयोग करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एज मतलब किनारा, जो एक किनारे के द्वारा, जैसे आप इसमें देख पा रहे हैं लेथ मशीन में जो टर्निंग ऑपरेशन जिसको हम कहते हैं, ये देखिए लगा हुआ है single point cutting tool. तो इसमें सिंगल एज होती है जिसके द्वारा कटाई का कार्य किया जाता है, इसलिए इसको कहते हैं single point cutting tool. अब बात आती है बहुबिंदु कटाई औजार, नाम से ही पता चल रहा है बहुबिंदु यानी बहुत सारे बिंदु या बहुत सारी एजेस होती हैं जिनके द्वारा कटाई का काम होता है, तो इसको मल्टी पॉइंट कटिंग टूल कहते हैं अंग्रेजी में। तो नाम से ही पता चल रहा है, ऐसा कटाई औजार जिनमें एक से अधिक किनारे यानी कि मल्टीपल एजेस द्वारा पदार्थ की कटाई की जाती है, वो कहलाता है मल्टी पॉइंट कटिंग टूल या फिर बहुबिंदु कटाई औजार बोलते हैं। जैसे ये आप देख लीजिए milling cutter, आप ये सामने आप देख पा रहे हैं milling cutter है। देखिए एक एज ये है, दूसरी एज, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आप गिन सकते हैं एक से अधिक कई सारी इसमें क्या है एजेस हैं, जिसमें जब कटर घूमता है तो सभी एजेस के द्वारा क्या होता है, कटाई की जाती है। तो मिलिंग हो गया, ब्रोचिंग हो गया और इसमें ड्रिलिंग हो गया, ये सारे किसके उदाहरण हैं आपके, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल इनमें प्रयुक्त होते हैं। तो दूसरा ब्रोच आप देख लीजिए, ब्रोच में भी क्या होता है, मल्टी बहुत सारी एजेस होती है कटिंग की, वन टू थ्री फोर। जैसे गियर होता है उसमें खांचा काटना है या कहीं कोई स्लॉट बनाना है तो ब्रोच का यूज किया जाता है। ये भी एक कटिंग टूल है जो कि मल्टी पॉइंट कटिंग टूल की कैटेगरी में आता है। आगे हम बात करते हैं कटाई औजार पदार्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कटिंग टूल मटेरियल्स कौन कौन से होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रख लेना है। तो निम्नांकित पदार्थों का प्रयोग कटाई औजार बनाने में बहुतायत से किया जाता है, यही आपके सिलेबस में भी दिया हुआ है। इन पांचों को आपको माइंड में बैठा लेना है। पहला हाई स्पीड स्टील, शॉर्ट में हम इसको एच एस एस बोलते हैं, हाई स्पीड स्टील। दूसरा है stellite, तीसरा है आपका cemented carbide, चौथा है ceramics और पांचवा है diamond, और diamond को ही हम हिंदी में हीरा कहते हैं, हीरे के नाम से जानते हैं। तो ये पांच पदार्थ हैं, माइंड में बैठा लेना है टूल इंजीनियरिंग के अंतर्गत। इन्हीं के हम गुणों के बारे में, इनके उपयोग के बारे में और सभी चीज़ों के बारे में, घटक के बारे में पढ़ेंगे। तो कटाई औजार पदार्थों के गुण यानी properties of cutting tool materials. तो कटाई औजार के रूप में प्रयुक्त पदार्थों में निम्नांकित गुण होना चाहिए। सबसे पहले तो कोई भी जो पदार्थ है हम कटाई औजार के रूप में प्रयोग कर रहे हैं उसके अंतर्गत कौन-कौन से उसमें गुण होने चाहिए, तो उसके अंतर्गत निम्नांकित गुण होना चाहिए। एक तो कठोरता, कठोरता मतलब अधिक होनी चाहिए, हार्डनेस क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए, तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ, आपको अपनी जब नोट्स बना ऐसे बना लेना है। दूसरा चीमड़पन यानी टफनेस, टफनेस भी हाई होना चाहिए, तो तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ। तीसरा घिसाव प्रतिरोध, बियर रेजिस्टेंस, ताकि घिसे नहीं, कम घिसे कटाई के दौरान, तो ये ज़्यादा होना चाहिए। ऊष्मीय प्रतिरोध यानी ऊष्मा का जो जो हीटिंग है वो कम हो जब वो कटाई का काम करे, तो ये ऊष्मीय प्रतिरोध क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए, तो तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ। पांचवा है रासायनिक स्थिरता यानी केमिकल स्टेबिलिटी उसमें होना चाहिए जब वो ऑपरेट करे, जब कोई भी टूल कटाई करे, तो ये हाई होना चाहिए, तो तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ। अब है घर्षण गुणांक, घर्षण गुणांक कम होना चाहिए तो ये तीर का चिन्ह नीचे की तरफ हो जाएगा। ऊष्मीय चालकता होना चाहिए तो ये अधिक होनी चाहिए, तो ये तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ। इस तरीके से कोई भी आपका कटाई, cutting tool material है या कटाई औजार पदार्थ है, उसमें क्या-क्या गुण होने चाहिए, ये सारे गुण तो जो आगे cutting tool materials अभी हम पढ़ेंगे, ऊपर पांच हमने सूची देखी थी, तो उनमें हम इन्हीं गुणों के बारे में बात करेंगे कि उसमें होता है कि नहीं होता है, ज़्यादा होता है कि कम होता है। कठोरता उच्च होनी चाहिए, चीमड़पन ज़्यादा होना चाहिए, घिसाव प्रतिरोध ज़्यादा होना चाहिए, ऊष्मीय प्रतिरोध ज़्यादा होना चाहिए, रासायनिक स्थिरता होनी चाहिए यानी ज़्यादा होनी चाहिए, घर्षण जो गुणांक है वो कम होना चाहिए ताकि घर्षण कम हो, ऊष्मीय चालकता भी अधिक होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये सात गुण हैं। अब एक जरूर बात आती है, जब भी कटिंग की या कटाई की बात होती है तो मशीनन शब्द का प्रयोग किया जाता है। अंग्रेजी में कहते हैं मशीनिंग, हिंदी में मशीनन शब्द का प्रयोग करते हैं उसको लिखने में सामान्य बोलचाल की भाषा में। तो मशीनन क्या होती है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें Cutting Tool यानी कटाई औजार की सहायता से पदार्थ को काटकर वांछित आकार और आकृति में बदला जाता है। तो ये जो प्रक्रिया है जिसमें Cutting Tool या कटाई औजार का प्रयोग किया जाता है और धातु को काटा जाता है, तो उसको एक्चुअल में क्या कहते हैं, मशीनिंग, और उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, मशीनन। तो ये बात कॉन्सेप्ट माइंड में होना चाहिए कि हम जिस भी कटाई औजार का प्रयोग करके धातु को काट रहे हैं तो एक्चुअल में हम कौन सी प्रोसेस कर रहे हैं, मशीनन या मशीनिंग प्रोसेस हम कर रहे हैं। तो इसमें उदाहरण जैसे खरादन, टर्निंग को जिसको कहते हैं, यानी लेथ मशीन में जो ऑपरेशन करते हैं उसको टर्निंग कहते हैं। हिंदी में लेथ को खरात मशीन कहते हैं और टर्निंग को खरादन कहते हैं। मिलिंग मशीन हो गया, ड्रिलिंग हो गया इत्यादि, ये सब क्या है, मशीनन प्रोसेस हैं जिसमें कटाई औजार की सहायता से क्या किया जाता है, धातु को काट करके वांछित आकार और आकृति में उसको परिवर्तित किया जाता है। अब सिलेबस में आपके लिखा है व्यावसायिक रूप से उपलब्ध कटाई औजारों का अध्ययन, यानी study of commercially available cutting tools. तो व्यावसायिक रूप से उपलब्ध कुछ सामान्य कटाई औजार जो होते हैं वो निम्न होते हैं। व्यावसायिक रूप से मतलब व्यावसायिक रूप में कंपनीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, वो उसको बना करके मार्केट में बेचती हैं। तो इनमें होते हैं drill बिट्स। Drill बिट्स का मतलब होता है ड्रिलिंग करने के लिए जो डिफरेंट टाइप्स के drill बिट्स आते हैं। इसके अलावा मिलिंग कटर्स होते हैं, मिलिंग मशीन में जो प्रयोग किए जाते हैं। एकल बिंदु कटाई औजार जो लेथ मशीन में, शेपर में, प्लेनर इत्यादि में प्रयोग किए जाते हैं। टैप एवं डाई, टैप मतलब होता है चूड़ियाँ बनाने के लिए जिनका प्रयोग किया जाता है, आंतरिक बाह्य चूड़ियाँ बनाने में, तो टैप एंड डाई भी आती हैं। आरी ब्लेड्स होती हैं विभिन्न प्रकार के धातु और अधातु पदार्थों को काटने के लिए, सौ ब्लेड्स जिसको कहते हैं। इसी तरीके से reamer होता है पहले से बने छिद्र को और ज़्यादा फिनिशिंग देने के लिए। इसको फिनिशिंग ज़्यादा शब्द लिख लीजिएगा तो बड़ा भी कर सकते हैं, उसको छिद्र को बड़ा करना है, और इसके अलावा उसको मेन जो काम होता है फिनिशिंग करना, जो पहले से बना हुआ होल है उसको रीमर्स के द्वारा क्या किया जाता है और अच्छा उसको एक्यूरेट करते हुए उसको फिनिशिंग दी जाती है।
तो व्यावसायिक रूप से उपलब्ध कटाई औजारों का अध्ययन करते समय निम्नलिखित कारक महत्वपूर्ण है। जब हम उनकी बात करते हैं तो किन किन कारकों का ध्यान रखते हैं? पहला तो पदार्थ, यानी जो cutting tool material है उसका पदार्थ कौन सा है। तो पदार्थ वही पांच प्रमुख हैं जो मैंने ऊपर बताए थे, high speed steel, H S S, stellite, cemented carbide, ceramics, diamond या हीरा। दूसरा है कोटिंग, जो cutting tool materials आते हैं उनमें कई बार कोटिंग कर दी जाती है, तो वो कोटिंग किस प्रकार की है। तीसरा है आपका ज्यामिति, यानी ज्योमेट्री से मतलब है शेप एंड साइज से, यानी आकार और आकृति से। तो शेप और साइज जो है वो Cutting Tool का वो किस प्रकार का है उस पर भी बहुत सारी चीज़ें निर्भर करती हैं। चौथा है मूल्य, ये तो बहुत महत्वपूर्ण कारक है भाई, ज़रूरत के हिसाब से हम मूल्य जो उसका कॉस्ट है टूल की वो उठा पाएंगे कि नहीं। जहाँ बहुत हाई एक्यूरेसी चाहिए वहाँ तो निश्चित तौर पर जब अच्छा मटेरियल वाला जो हम Cutting Tool लेंगे तो निश्चित तौर पर उसका मूल्य या प्राइस क्या होगा, हाई होगा। और ब्रांड एवं प्रतिष्ठा, जो कंपनी बना रही है उसका ब्रांड कैसा है, उसकी रेपुटेशन कैसी है, इस पर भी ये निर्भर करता है। तो इस तरीके से टोटल जो है पांच वो फैक्टर्स हैं जो व्यावसायिक रूप से उपलब्ध कटाई औजारों का अध्ययन करते समय महत्वपूर्ण होते हैं। एक तो पदार्थ, किस पदार्थ से बना हुआ आप Cutting Tool यूज करना चाहिए, आवश्यकता के अनुसार जैसा पदार्थ हमको कटिंग हमको किस तरीके के पदार्थ की करनी है, क्या बनाना है, किस मशीन में करना है, और कोटिंग कैसी है उसमें, ज्यामिति उसकी शेप एंड साइज कैसा है, मूल्य कैसा है, ब्रांड एवं प्रतिष्ठा कैसी है जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो Cutting Tool को बना रही है, बाजार में बेच रही है उसकी। अब बात कर लेते हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये परीक्षा में पूछा भी जाता है बहुत ज़्यादा, throw away insert. Throw away insert को समझने से पहले हम सिंपल देख लेते हैं थ्रो अवे मीन्स क्या होता है। थ्रो माने तो आपको पता है, थ्रो करना मतलब कोई चीज़ फेंकना, जैसे बॉल को थ्रो करना, तो इसी थ्रो अवे मतलब भी वही एक चीज चीज़ बन जाती है, फेंक देना, दो शब्दों से मिलकर के एक फ्रेज टाइप का बन गया। इंसर्ट क्या होता है? इंसर्ट हो, मतलब होता है किसी जगह पे किसी चीज़ को फिट कर देना। कोई हम चीज़ लें और कहीं पर बिठा दें, फिट कर दें, तो उसको बोलते हैं इंसर्ट। इंसर्ट मतलब अंतर स्थापित, एक सब थोड़ा सा जटिल टाइप का लग रहा है, प्रविष्ट करके बैठाना, मतलब कोई चीज़ लें कहीं पर हम फिट कर दें, स्क्रू से कस दें या किसी और चीज़ से कस करके बैठा दें, तो उसको कहते हैं इंसर्ट। तो ये नाउन भी है, वर्ब भी एक तरीके से आप मान सकते हैं उसको। तो throw away insert क्या होता है? throw away insert को कटाई औजार के साथ स्क्रू की सहायता से कस दिया जाता है तथा इंसर्ट के घिस जाने या खराब हो जाने पर निकाल करके फेंक दिया जाता है। अब जैसे आपने Cutting Tool देखा था, तो Cutting Tool में ये देखिए, ये throw away insert होती हैं, ये इस तरीके से अलग से मटेरियल की बना करके क्या किया जाता है, जो टूल होल्डर होता है single point cutting tool, उसमें कस दिया जाता है और जब ये घिस जाती हैं तो निकाल करके फेंक देते हैं, तो नाम पड़ गया throw away insert. तो उसके बाद नई लगा दिया जाता है, नया इंसर्ट है उसका प्रयोग किया जाता है। तो जो single point cutting tool आपने देखा था, जैसे ये देखिए आप ध्यान से, ये single point cutting tool है, ये कहलाता है होल्डर।
क्या कहलाता है? टूल होल्डर। टूल होल्डर का मतलब होता है जिसमें Cutting tools को लगाया जाए, जो होल्ड करके रखे। और ये देखिए टिप लगी हुई है, तो ये क्या है? थ्रो अवे इंसर्ट है। स्क्रू की सहायता से इसको कस दिया है। ये खोलने के लिए चाबी रखी है, इसको यहाँ से खोल के अलग कर सकते हैं या नई टिप इसमें लगा सकते हैं, उसमें कस करके इसको स्क्रू की सहायता से। तो यही कहलाता है throw away insert. Throw away insert का मतलब है ऐसी इंसर्ट जिसको हम जब चाहें लगा करके फिट कर दें, कहीं स्थापित कर दें, और जब वो खराब हो जाए, घिस जाए, उसको टूट जाए, तो काम करते करते तो निकाल करके बाहर फेंक दें और फिर नहीं लगा दें। तो इसको कहते हैं थ्रो अवे इंसर्ट। तो अब आप समझ गए होंगे। तो इस तरीके से ये थ्रो अवे इंसर्ट्स होती हैं, मार्केट में रेडीमेड बनी बनाई आती हैं, उनको प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो बच्चों समझ में आ गया। तो थ्रो अवे इंसर्ट क्या है? कटाई औजार के साथ स्क्रू की सहायता से कस दिया जाता है। अभी मैंने दिखाया चाबी रहती है उसको कस देते हैं, तथा इंसर्ट के घिस जाने पर जब वो इंसर्ट उतनी घिस जाती है तो या ख़राब हो जाती है तो उसको निकाल करके बाहर फेंक दिया जाता है। अब आप कहेंगे कि ये उतना ही क्यों लगाते हैं? आपको पता है कि ये जो हार्डेस्ट मटेरियल्स होते हैं वो बहुत कॉस्टली होते हैं। आप पूरा का पूरा टूल अगर उसी से बनाएंगे तो बहुत कॉस्टली पड़ जाएगा और वो फीजिबल भी नहीं होगा कटाई के दौरान। तो क्या करते हैं, जो हार्डेस्ट मटेरियल जैसे कार्बाइड हो गया, diamond हो गया, तो उसको पूरा ना बना करके उसकी टिप यूज की जाती है इंसर्ट के रूप में और टूल होल्डर में उसको लगा दिया जाता है और उतने से ही काम क्या होता है, हमारा कटाई का काम हो जाता है, चल जाता है। तो इसीलिए ये जो थ्रो अवे इंसर्ट है वो बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये जो इंसर्ट होती हैं ये किन पदार्थों की बनी होती हैं? इंसर्ट पदार्थ यानी इंसर्ट मटेरियल कार्बाइड की बनी हुई होती हैं, diamond की होती हैं। आपने देखा होगा कि जो शीशा काटने वाले जहां काम होता है दुकानों में तो diamond कटर का यूज करते हैं। उसमें भी आप ध्यान से देखिए तो diamond का पूरा कटर नहीं होता, diamond की छोटी सी एक टिप होती है और उसको जो होल्डर होता है, कटर होता है, उसमें फिट फिट कर दिया जाता है। और आप देखिए चूंकि diamond हार्डेस्ट मटेरियल होता है तो उसको शीशा आसानी से उसमें कट जाता है, उसको काट दिया जाता है जिस भी शेप में वो चाहते हैं। जैसे खिड़कियों में शीशा लगाना है तो वहाँ भी diamond का प्रयोग किया जाता है। इसी तरीके से जो इंसर्ट बनती हैं वो सिरेमिक मटेरियल्स की भी बनती हैं और इसी तरीके से जो हार्डेस्ट मटेरियल्स होते हैं Cutting tools के रूप में उनकी ये इंसर्ट बना करके उसमें फिट कर दिया जाता है। जब वो इंसर्ट ख़राब हो जाती हैं तो निकाल करके बाहर फेंक देते हैं, नई इंसर्ट लगा देते हैं। तो विभिन्न कटिंग इंसर्ट ये देखिए ये इस तरीके से होती हैं। ये स्क्रू से कसने के लिए देखिए जगह बनी हुई है, इस तरीके से इसमें जगह बन करके यहाँ उनको फिट कर दिया जाता है टूल होल्डर में, और जब ज़रूरत नहीं होती है या ख़राब हो जाने पर निकाल करके बाहर। तो एक उदाहरण मैंने आपको दिखाया कार्बाइड टिप लगा हुआ टर्निंग टूल। तो इसमें आप देखिए टर्निंग टूल है, मतलब single point cutting tool है, ये पूरा का पूरा आप इसकी बॉडी को आप देख सकते हैं, ये कार्बाइड टिप लगी हुई है। तो ये क्या है, इंसर्ट है और ये थ्रो अवे इंसर्ट है क्योंकि इसको हम जब चाहें इस चाबी से ये की रखी है, इससे खोल करके हम निकाल कर बाहर इसको फेंक सकते हैं, यानी थ्रो अवे कर सकते हैं। तो ये एक तरह से क्या है, थ्रो अवे इंसर्ट है, या ये कार, और किस मटेरियल की बनी है, कार्बाइड की, तो कार्बाइड टिप हम इसको बोल सकते हैं।
इस तरीके से एक और देखिए multipoint cutting tool, ये देखिए milling cutter आप देख पा रहे हैं, ये देखिए स्क्रू लगा है, ये येलो कलर से अलग दिख रहे हैं। तो ये टिप जो कटिंग करने वाली एजेस हैं खाली उनमें इसको क्या किया जाता है, कार्बाइड की बनी टिप्स इसमें अलग से कस दी गई हैं। तो ये सब क्या है, throw away insert, insert मतलब फिट कर देना, किसी जगह पे बैठा देना। तो वो टिप को क्या कर दिया जाता है, फिट कर दिया जाता है या इंसर्ट कर दिया जाता है, तो उसको कहते हैं throw away insert. तो अब ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल throw away insert का आपको ए, मैं पूरा विश्वास है कि आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और आपको अब कभी भूलेगा भी नहीं। अब बात कर लेते हैं high-speed steel जो पदार्थ बताए, stellite, cemented carbide, ceramics, diamond के यांत्रिक गुण एवं उपयोग। तो ये सिलेबस में आपका इसी तरीके से लिखा हुआ है, यही सारे पदार्थ का। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं stellite की। तो माइंड में बिल्कुल बैठा लीजिए कि जो stellite होता है ये कोबाल्ट आधारित मिश्र धातु है। क्या है stellite? एक मिश्र धातु यानी एलॉय मेटल है, लेकिन वो उसमें सबसे ज़्यादा क्वांटिटी किस चीज़ की होती है, कोबाल्ट की। तो ये कोबाल्ट आधारित मिश्र धातु है, बस इतना माइंड में आपको बैठा लेना है। तो stellite वास्तव में क्या है, एक ट्रेडमार्क नाम है, प्रचलित हो गया है, जो बाजार में इस नाम से ये मिलता है क्योंकि ट्रेडमार्क बन गया है, जिसका प्रयोग उन मिश्र धातुओं के लिए किया जाता है जिनमें उच्च मात्रा में कोबाल्ट, क्रोमियम, टंगस्टन होता है तथा बहुत कम मात्रा में कार्बन, निकल तथा मोलिब्डेनम इत्यादि होता है। तो इनमें जो stellite है वो क्या एक तरह का ट्रेडमार्क है, उन के लिए एलॉय या मिश्र धातुओं के लिए प्रयोग किया जाता है जिनमें बड़ी क्वांटिटी में कोबाल्ट होता है और या फिर क्रोमियम या टंगस्टन होता है। तो ये stellite में जैसे ये बेसिकली सबसे ज़्यादा जो क्वांटिटी होती है वो कोबाल्ट की होती है, इसलिए ये कोबाल्ट आधारित मिश्र धातु है। तो कोबाल्ट, क्रोमियम, टंगस्टन भी हो सकता है, आवश्यकता के अनुसार कई अलग अलग एप्लीकेशन के लिए टूल्स बनते हैं। और कम मात्रा में, बहुत कम मात्रा में कार्बन भी हो सकता है, निकल और मोलिब्डेनम होता है। तो वो कहलाती हैं stellite. Stellite के नाम से वो बाजार में मिलती हैं। Stellite को बनाया कैसे जाता है? तो stellite को कास्टिंग के द्वारा निर्मित किया जाता है, उसके पश्चात फिनिशिंग के लिए उसकी ग्राइंडिंग की जाती है। तो Cutting Tool बनाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त पदार्थ है। इसका संगठन जरूर देख लेते हैं, यानी कंपोजिशन देखें तो इसमें क्रोमियम जैसे 25 से 35 परसेंट, टंगस्टन देखिए 4 से 25 परसेंट, कार्बन इसमें 1 से 3 परसेंट और शेष जो होता है वो कोबाल्ट होता है। यानी सबसे ज़्यादा क्वांटिटी किसकी, कोबाल्ट की। बाकी देखिए दूसरी चीज़ें भी हैं, मैंने आपसे दिखाया था ना, क्रोमियम भी हो सकता है, टंगस्टन भी, तो इसमें क्रोमियम 25 से 35 परसेंट हो सकता है, टंगस्टन 4 से 25 परसेंट, कार्बन 1 से 3 परसेंट और कोबाल्ट शेष यानी जो रिमेनिंग क्वांटिटी होती है वो पूरा का पूरा क्या होता है, कोबाल्ट होता है। तो ये कोबाल्ट आधारित मिश्र धातु है। अब stellite का प्रयोग क्या है, यानी एप्लीकेशंस क्या हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कटाई औजार बनाने में तो किस तरीके के एकल बिंदु कटाई औजार, single point cutting tool बनाने में, reamer बनाने में, फॉर्म टूल बनाने में, milling cutter बनाने में, ये सारे एप्लीकेशंस हैं जिसमें इनका stellite का प्रयोग किया जाता है।
अब ये stellite का उपयोग निम्नांकित धातुओं की मशीनिंग में किया जाता है, जैसे कास्ट आयरन की मशीनिंग करनी है, स्टेनलेस स्टील की, स्टील की, तो इनमें इसका कास्ट आयरन, कास्ट स्टील हो गया, पीतल हो गया, इनमें stellite का प्रयोग जो stellite से बने हुए Cutting Tools होते हैं ज़्यादा बहुतायत से किया जाता है। प्रॉपर्टीज़ वही जो मैंने बताए थे, सब में इसी तरीके की वही प्रॉपर्टीज़ की बात करेंगे, या तो ज़्यादा होंगे, ज़्यादातर प्रॉपर्टीज़ वो ज़्यादा ही होते हैं, उच्च मान होता है, और कुछ कुछ एक दो चीज़ों को जैसे आपसे बताया था घर्षण गुणांक वगैरह कम होना चाहिए। तो इसके गुण क्या हैं stellite के? उच्च कठोरता, यानी कठोरता उच्च होती है, तीर का चिन्ह ऊपर, उच्च चीमड़पन, हाई टफनेस, टफनेस ज़्यादा होती है, अच्छा घिसाव प्रतिरोध, अब्रेसिव रेजिस्टेंस हाई होता है इसमें। चौथा है आपका उच्च संक्षारण प्रतिरोध, यानी करोजो करोजन रेजिस्टेंस इसमें हाई होता है, तीर के चिन्ह ऊपर। उच्च तापमान को सहने की क्षमता, to withstand with high temperature, क्षमता होती है इसमें हाई होती है, ज़्यादा होती है, यानी उच्च तापमान पर भी ये क्या होता है, ये खराब नहीं होता है। और अगर उच्च तापमान पर मान लीजिए हाई स्पीड से कटिंग हो रही, तापमान बढ़ गया, टूल खराब हो गया, तो फिर वो कैसे कटाई कर पाएगा, बेकार हो गया। तो ये गुण हैं जो होते हैं stellite के विशेष तौर से। अब बात आती है दूसरा सेकेंड जो कटिंग मटेरियल है, टूल मटेरियल, वो है high-speed steel, जिसको शॉर्ट में हम कहते हैं एच एस एस। अब नाम से ही पता चल रहा है high-speed steel, ये तो एक स्टील का एक प्रकार है, इसी में समझ में आ रहा है। और हाई स्पीड शब्द क्यों लिखा है? high-speed steel को कटाई औजार पदार्थ के रूप में जाना जाता है, ठीक है, इसका बहुतायत से प्रयोग होता है। अब इसको high-speed steel क्यों कहते हैं, स्टील का प्रकार है, ये तो समझ में आ गया हाई स्पीड, क्योंकि हाई स्पीड से इसको कटाई करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। तो इसके पहले जो high-speed steel के पहले एक जो मटेरियल है वो है हाई कार्बन स्टील। तो हाई कार्बन स्टील में ही हम संशोधन इस तरीके से कर देते हैं कि वो हाई स्पीड पर कटाई कर सके, कटिंग कर सके। तो हाई कार्बन स्टील की तुलना में यह क्या है, दो से तीन गुना तक अधिक तेजी से कटाई कर सकता है, इसलिए इसको high-speed steel के नाम से जाना जाता है। अब एक सामान्य high-speed steel का क्या संगठन या कंपोजिशन होता है, इसमें टंगस्टन होता है अठारह परसेंट के आसपास, क्रोमियम चार परसेंट के लगभग, वेनेडियम एक परसेंट के लगभग, कार्बन जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट एट परसेंट के बीच में, और शेष जो होता है वो आयरन होता है। ये कंपोजिशन होता है high-speed steel का। इसके उपयोग क्या हैं? high-speed steel का उपयोग निम्नलिखित टूल्स के निर्माण में किया जाता है, जैसे drill बनाने में, टैप बनाने में, चूड़ियाँ काटने के लिए, milling cutter में, टूल बिट बनाने में, हॉबिंग गियर कटर बनाने में, हैक्सो ब्लेड या आरी ब्लेड बनाने में, पंच और डाई बनाने में। तो ये इसके अनुप्रयोग हैं high-speed steel के। गुणों की अगर बात करें तो सब वही उसी तरीके से वही गुण, गुण उच्च कठोरता यानी हार्डनेस हाई, उच्च चीमड़पन टफनेस हाई, उच्च घिसाव प्रतिरोध हाई, तभी तो इसको टूल पता मटेरियल के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। तो ये इसके गुण हैं जो इसमें होते हैं high-speed steel में। अगला टॉपिक आ गया जो मटेरियल है वो है सिरेमिक पदार्थ यानी सिरेमिक मटेरियल्स। तो ये सिरेमिक को मुख्य रूप से एल्युमिनियम ऑक्साइड, ये माइंड में बैठा लीजिए, जब भी सिरेमिक की बात हो तो वो एक्चुअल में किससे निर्मित किया जाता है, एल्युमिनियम ऑक्साइड A L two O three से निर्मित किया जाता है। तो इसमें संगठन अगर आप देखें तो A L two O three ninety eight percent होता है। शेष बाइंडर मतलब उसको बाइंड करने के लिए, बांधने के लिए पदार्थ का प्रयोग होता है, वो दो परसेंट होता है। तो इससे बनता है ये क्या आप क्या बनता है, सिरेमिक मटेरियल। तो ये सेरेमिक क्या क्या होता है, टूल इंसर्ट यूज की जाती है, सेरेमिक पदार्थ से इंसर्ट बनाई जाती है और उसको फिर क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो सेरेमिक टूल इंसर्ट को तप्त या अतप्त प्रेसिंग द्वारा बनाया जाता है तथा मैकेनिकल होल्डर से फिर जोड़ कर दिया जाता है और फिर उससे क्या करते हैं, हम कटाई करते हैं। इसके गुण क्या हैं, वही सब होते हैं, कठोरता हाई होगी ही होगी, घसाव प्रतिरोध उच्च होगा ही होगा, उच्च तापमान में रासायनिक स्थिरता होती है तो ये ऊपर होने जाने जाना है तो एरो तीर का चिन्ह, उच्च तापमान में कठोरता बनाए रखने का गुण ये भी उसमें उच्च होता है तो तीर का चिन्ह ऊपर की तरफ। घर्षण जो होता है निम्न यानी फ्रिक्शन होता है वो कम होता है, तो ये तो अच्छी बात है, घर्षण कम होना चाहिए। तो ये इसके कुछ क्या हैं गुण हैं। उपयोग क्या है इसके, कार्बाइड टूल की तुलना में अधिक तेजी से कटाई कर सकने वाले कटाई औजार बनाने में। कार्बाइड तो बहुत हार्ड टूल मटेरियल है, तो कई बार उससे भी ज़्यादा जब हमको तेज स्पीड में यदि हमको कटाई करनी है तो हम इसको सेरेमिक मटेरियल का प्रयोग कर सकते हैं कटाई औजार बनाने में, जब हमको कार्बाइड टूल की तुलना में अधिक तेज़ी से कटाई करना हो। अब इसमें बात आती है अगला जो मटेरियल है उसकी, वो है आपका cemented carbide. Cemented carbide, तो cemented carbide एक कठोर पदार्थ है जिसको कटाई औजार पदार्थ के रूप में बहुतायत से उपयोग किया जाता है। मतलब जब भी Cutting Tools की बात होगी cemented carbide का नाम तो आना ही आना है। तो cemented carbide को चूर्ण धातुकर्म यानी पाउडर मेटलर्जी के द्वारा बनाया जाता है, यानी पाउडर बना करके उसको मिक्स करके फिर उसको हम क्या करते हैं, उत्पाद तैयार करते हैं। तो cemented carbide में बच्चों क्या होता है, एक तो tungsten carbide W C, titanium carbide यानी टी आई सी और टेंटेलम कार्बाइड यानी टी ए सी का प्रयोग किया जाता है। अब इसमें इसका संगठन अगर हम देख लें यानी कंपोजिशन, तो हमको देख नजर आएगा कोबाल्ट इसमें दो दशमलव छः से सोलह प्रतिशत तक हो सकता है, titanium carbide TiC plus tantalum carbide TaC इसमें तीस परसेंट तक होता है, और जो शेष होता है यानी रिमेनिंग होता है वो टंगस्टन कार्बाइड होता है डब्ल्यू सी। तो इस तरीके से ये इसका कंपोजिशन यानी कि घटक है जिससे क्या बनता है, कार्बाइड यानी cemented carbide. तो ये cemented carbide की टिप यानी इंसर्ट के रूप में क्या करते हैं, कटाई औजार के साथ फिक्स कर देते हैं और फिर कटाई की जाती है। मैंने आपको single point cutting tool ऊपर दिखाया था जिसमें कार्बाइड की टिप लगी हुई थी। अब इसका उपयोग यानी एप्लीकेशंस की बात कर लेते हैं तो तीव्र गति से स्टील की कटाई में, high-speed steel कटिंग में बहुत तेज गति से स्टील को काटना है तो कार्बाइड टूल का प्रयोग किया जाता है। निम्न एवं उच्च इंपैक्ट डाइयों के निर्माण में यानी high and low impact die making, मिश्र धातुओं की कटाई में यानी cutting of alloys, cast iron की कटाई के लिए यानी कटिंग ऑफ कास्ट आयरन। तो इस तरीके से इसका प्रयोग किया जाता है। इसके कुछ गुण देख लेते हैं तो गुणों में बात आती है तो इसकी लागत बहुत ज़्यादा होती है यानी कॉस्टली होता है। उच्च धातु कटाई दर यानी हाई इसमें रेट से कटिंग रेट इसका है वो काफ़ी हाई होता है, धातु को बहुत तेज़ी से काट सकता है। घिसाव प्रतिरोधी होता है, अब्रेसिव रेजिस्टेंस यानी हाई होता है। उच्च तापमान में सॉफ्ट होने की समस्या नहीं होती है यानी उच्च तापमान पर यह प्रभावित नहीं होता है। चीमड़पन का गुण इसमें कम होता है यानी टफनेस कम होती है।
निम्न तनाव सामर्थ्य, तनाव सामर्थ्य भी इसकी कम होती है। इस तरीके से ये हमने cemented carbide के गुण देखे। अब बात आते हैं लास्ट, ये इसका जो मटेरियल्स हैं उसका ये लास्ट जो टॉपिक है वो आपका हीरा यानी कि diamond है। तो आपको पता है, वैसे अब मैं बताऊं, अभी तक हीरा कुछ समय तक हीरा प्रकृति में उपलब्ध सबसे कठोरतम पदार्थ के रूप में जाना जाता था, लेकिन आपको पता है कि अब हीरे से भी कठोर पदार्थ खोज लिए गए हैं। लेकिन अभी भी जिन पदार्थों का Cutting Tool के रूप में प्रयोग होता है उनमें हीरा ही सबसे कठोर है या कठोरतम है। तो हीरा क्या है, diamond टूल पदार्थ हेतु सबसे कठोरतम पदार्थ है जिसका प्रयोग किया जा रहा है इस समय आज भी बहुतायत से। तो diamond टूल में क्या होता है, diamond की बनी इंसर्ट का प्रयोग, मैंने आपसे बताया ना, जो कांच काटने वाले, जो कांच का जहां ग्लास वर्क होता है तो वो हीरे की टिप होती है, diamond कटर होता है, टूल होल्डर होता है, उसमें छोटी सी टिप diamond की लगा दी जाती है, फिर उससे कटिंग की जाती है। तो प्रयोग टूल होल्डर में किया जाता है। इसके गुण क्या है, सबसे कठोरतम पदार्थ बताया ना, हार्डनेस बहुत ज़्यादा होती है, सभी पदार्थों में सबसे ज़्यादा कठोर हीरा होता है, ऊपर जितने भी Cutting Tools की हमने बात की। अत्यंत महंगा, आपको पता है हीरा तो महंगा है तो है ही है, होना होना है। घिसाव प्रतिरोध बहुत हाई होता है, abrasive resistance very high, brittle होता है, ये भंगुर होता है, ये एक इसकी विशेषता होती है। निम्न आघात प्रतिरोध, आघात सहने की इसकी जो प्रतिरोध है वो कम होती है, यानी कि लो होती है, एरो का साइन नीचे की तरफ जाएगा। और निम्न घर्षण गुणांक यानी कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है, कम होता है। तो ये तो अच्छी बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब उपयोग की बात करें तो हीरे का प्रयोग वहां किया जाता है जहां चिकनी सतह एवं उच्च यथार्थता वाले कार्यों की आवश्यकता हो, यानी सतह बहुत चिकनी हो, जैसे ग्लास वर्क में मैंने आपसे बताया, और भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहां पर हीरा ही काम आता है, अन्य तो काम आते ही नहीं है। बहुत हाई सरफेस फिनिश चाहिए, हाईली हमको हाई एक्यूरेसी चाहिए, तो हम diamond का ही टिप का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा जो ग्राइंडिंग व्हील की ट्रूइंग एवं ड्रेसिंग एक जो कॉन्सेप्ट होता है वो उसमें हीरे का ही प्रयोग किया जाता है, यह कार्य अन्य कटाई औजारों द्वारा नहीं किया जा सकता है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब अगला एक जो महत्वपूर्ण टॉपिक है जो आपके सिलेबस में निर्धारित है, ये जरूर पूछा जाता है, chip breaker. अब इसको समझ लेते हैं जरा, शब्द चिप क्या है। चिप मतलब छीलन, धातु को जब single point cutting tool से या multi point cutting tool से हम धातु को छीलते हैं यानी काट कर अलग करते हैं तो छीलन के रूप में धातु निकलती है, उसी को कहते हैं अंग्रेजी में चिप। धातु की चिप कहें तो मेटल चिप बोलेंगे। और ब्रेक माने होता है तोड़ना, तो नाम से नहीं पता चल रहा है chip breaker मतलब होता है चिप को तोड़ने वाली युक्ति, यानी जो धातु की छीलन है, मान लीजिए बहुत लंबी लंबी निकल रही है तो उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने के लिए chip breaker का प्रयोग किया जाता है। अब ये देखिए, ये single point cutting tool यहाँ लगा है, ये देखिए ये छीलन निकली धातु की कितनी लंबी है। अब इसको हम तोड़ते क्यों हैं, इसको हम आगे बात कर लेते हैं। तो बच्चों ये क्या है, chip breaker क्या हुआ, चिप मतलब होता है छीलन, मेटल चिप हो गया धातु की छीलन, ब्रेक मतलब होता है तोड़ना। Chip breaker क्या हुआ, चिप को तोड़ने वाली युक्ति। तो ये बच्चों ये चिप को जो लंबी लंबी धातु की चिप्स निकलती हैं कटाई के दौरान, उनको तोड़ने के लिए chip breaker का प्रयोग किया जाता है। तो अतः हम कह सकते हैं कि chip breaker ऐसी युक्ति है जो कटाई के दौरान निकलने वाली धातु चिप्स को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देती है।
अब ये chip breaker हेतु कटाई औजार में, अब chip breaker बनाना है तो क्या करते हैं, कटाई औजार में या इंसर्ट में एक खांचा या नोच काट दिया जाता है, जिसके संपर्क में आने से जो लंबी चिप होती है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। जैसे इंसर्ट मैंने ऊपर दिखाई थी, इसमें देखिए डिजाइन बनी हुई है, ये देखिए ध्यान से, ये डिजाइन देखिए, ये डिजाइन देखिए, ये इसको ध्यान से देखिए डिजाइन को। तो उसमें क्या किया जाता है, Cutting tools में ही ये जो टूल इंसर्ट है उसमें डिजाइन बना दी जाती है, खांचा बना दिया जाता है, नोच बना दी जाती है। तो जैसे ही वो लंबी चिप इनके संपर्क में आती है तो वो छोटे-छोटे टुकड़ों में अपने आप टूट जाती है। अब लेकिन मन में, अब ये देखिए एक चित्र और इससे भी समझ लीजिए, जैसे ये देखिए ये ग्रूव यहाँ कट कर दिया, ये देखिए टूल में single point cutting tool है, ये खांचा एक बना दिया, ये स्टेप बना दिया इस तरह से। यहाँ पर इस तरीके से देखिए अलग से भी इसको हम टू जो chip breaker है लगा सकते हैं, इस क्लैंप की सहायता से फिक्स कर दिया। इसी तरीके से यहाँ पर हमने स्पेस यहाँ पर बना देते हैं। तो ये क्या है, सारे chip breaker को यानी चिप को ब्रेक करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये लंबी लंबी चिप्स निकलते हैं। अब ये हम तोड़ते क्यों हैं, आखिर chip breaker की आवश्यकता क्या है, या चिप को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में क्यों तोड़ते हैं? तो इसको समझ लीजिए, यदि चिप को छोटे टुकड़ों में ना तोड़ा जाए तो क्या होगा, लंबी चिप्स कटाई औजार यानी Cutting tools के चारों ओर लिपटकर कटाई में व्यवधान उत्पन्न कर सकती हैं, यहाँ तक कि वो कटाई औजार को तोड़ भी सकती हैं। लंबी लंबी चिप्स निकलेंगी, वो क्या होंगी, चारों ओर उसकी लिपट जाएंगी, वो जो Cutting tools है जो कटाई कर रहा है उससे क्या होगा, वो टूट भी सकता है और कटिंग वो होने नहीं देंगे। इसके साथ साथ में जो कारखंड या वर्क पीस है उसकी सतह खराब हो सकती है, कटाई हेतु ज़्यादा बल लगाना पड़ सकता है और उच्च गति से कटाई नहीं हो पाती है। लंबी चिप्स के ये नुकसान है, इसलिए लंबी लंबी जो चिप्स निकलती हैं उनको चिप्स ब्रेकर की सहायता से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया जाता है, जिसके तो फायदे क्या होंगे, वही chip breaker के लाभ जो मैंने अभी ऊपर डिसएडवांटेज बताया उसका उल्टा कर लीजिए। चिप नियंत्रण में आसानी होगी यानी इंप्रूव्ड चिप कंट्रोल, कटाई बल में कमी आएगी यानी रिड्यूस्ड कटिंग फोर्सेस, उच्च कटाई गति यानी इंक्रीज्ड कटिंग स्पीड, कटाई करने की स्पीड बढ़ जाएगी, और उच्च सतह परिष्करण यानी हाई सरफेस फिनिश हमको प्राप्त होगी। अब इसमें अन्य कई सारे जो Cutting tools हैं उनकी ज्यामिति के बारे में भी है। तो milling cutter की नाम पद्धति यानी milling cutter नोमेनक्लेचर, तो milling cutter आपको पता है कि ये है, देखिए ये बीच में यहाँ पर इस तरीके से होल होता है डायमीटर, ये बाहर इसका आउटसाइड डायमीटर है, फेस ऑफ टीथ होता है। ये गियर की आप टर्मिनोलॉजी जिस तरीके से पढ़ते हैं उसी तरीके से ये जो milling cutter होता है उसकी टर्मिनोलॉजी होती है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसको चित्र बना लीजिए। ये देखिए पिच ऑफ टीथ हो गया, ये टीथ इसके दांते कटे हैं, डेप्थ ऑफ टीथ हो गया, ये सारी चीज़ ये इसकी नोमेनक्लेचर यानी नाम पद्धति है जिसको वो देते हैं। कीवे कटा होता है उसमें शाफ्ट के साथ इसको फिट करने के लिए। तो ये इसको एक बार आप चित्र बना के स्क्रीनशॉट करके इसको आप बना लीजिएगा, या एक और सर्च करके भी आप इसको कर सकते हैं। इसी तरीके से ड्रिलिंग की बात करें तो ड्रिलिंग नोमेनक्लेचर, ड्रिलिंग में जो drill यूज होता है ये इस तरीके के drill बिट्स इनको बोलते हैं, उसका नोमेनक्लेचर देखिए ये है drill है। इस तरीके से जब हम इसको घूमता है तो नई सतह पर नया छिद्र बनाने के लिए हम drill का प्रयोग करते हैं। तो ये इसका नोमेनक्लेचर, ये शैंक जो बॉडी होती है जहाँ पर उसको फिट किया जाता है यानी ग्रिप कराया जाता है, ये इसकी बॉडी होती है, फ्लूट लेंथ कहलाती है।
लीड ऑफ हेलिक्स कहलाता है, यानी चूड़ियाँ जितने में कटी होती हैं। ये यहाँ से यहाँ तक ओवरऑल लेंथ है, ये हेलिक्स एंगल कहलाता है, ये हील कहलाता है, ये लैंड कहलाता है। तो ये इसका नोमेनक्लेचर है। तो इसको स्क्रीनशॉट आप कर लीजिए और स्क्रीनशॉट करके इसको कॉपी में बना लेना है। सिंपल टर्म है। ओवरऑल लेंथ देखिए यहाँ से यहाँ तक है आपकी। ये शैंक है, शैंक मतलब मेन बॉडी जिसको हम फिट करते हैं उसमें चक में। ये बॉडी है से, ये फ्लूट लेंथ, ये हील है, लैंड है, हेलिक्स एंगल है, फ्लूट है, और ये drill की एक्सेस है बीच से जो गई है। हो गया आपका, कोई दिक्कत नहीं है, इसको बना करके कॉपी में बना लेना है। बात आती है एकल बिंदु कटाई औजार यानी single point cutting tool की। तो single point cutting tool ये इस तरीके का कुछ कुछ होता है, जिसको आप शैंक मतलब मेन बॉडी होता है जो पूरा का पूरा उसको सपोर्ट करता है, बॉडी को कहते हैं शैंक, यानी शरीर जो होता है। ये फेस होता है जहां से चिप खिसक करके जाती है, एंड कटिंग एज है। इसी तरीके से इसको फ्लैंक बोलते हैं, ये वाला और ये वाला। इसी ये हील कहलाता है नीचे का पोर्शन, ये नोज है आपकी, नोज रेडियस अभी आगे बढ़ेंगे, साइड कटिंग एज है। तो ये सारे ये थ्री डी में आप देख पा रहे हैं। इसी तरीके से इसमें आप देख पा रहे हैं। तो इसमें विभिन्न प्रकार के कोण कई बार पूछ लिए जाते हैं, विशेष तौर जैसे रैक एंगल पूछ लिया जाए, पॉजिटिव रैक एंगल क्या होता है, निगेटिव रैक एंगल क्या होता है, इस तरीके से इसमें कई बार पूछ लिया जाता है। तो इसको समझने के लिए बिल्कुल छोटा सा कॉन्सेप्ट है। टूल बिट की ज्योमेट्री को समझने के लिए इसका आप बना लीजिए साइड व्यू, टॉप व्यू और ये हो गया आपका फ्रंट व्यू। तो साइड व्यू में जो जो एंगल दिख रहे हैं, तो जो भी ये देखिए कोण आपको जैसे ये दिख रही है सरफेस, तो क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर के साथ जो कोण बनते हैं उन्हीं को किसी को रैक एंगल कहते हैं, किसी को साइड कटिंग एज एंगल कहते हैं, किसी को कहते हैं रिलीफ एंगल। तो ये सब जो क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर के साथ, जैसे अब आप देखिए ये वाला जो है आप देख रहे हैं सतह, ये ऊर्ध्वाधर के साथ जो कोण बनाया है तो ये हो गया आपका फ्रंट क्लियरेंस एंगल। तो यही सारे कोण बिल्कुल कॉन्सेप्ट एक बार अब आप बना लीजिए। क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर के साथ जो जो कोण आपको बनते दिखाई दें वो सारे उसमें आप परिभाषित कर सकते हैं, चाहे वो रैक एंगल के रूप में हो, चाहे वो कटिंग एज एंगल के रूप में हो। और ये ये सीधे सीधी बात है, इसको थोड़ा राउंडनेस कर देते हैं तो यहाँ पर इसको नोज रेडियस बोल दिया जाता है। इसी तरीके से ये फ्रंट व्यू है, फ्रंट व्यू में आप साइड रैक एंगल दिखा सकते हैं। देखिए ये ऊर्ध्वाधर के साथ तो साइड क्लियरेंस एंगल, ये क्षैतिज के साथ कोण बना रहा है ये वाला, तो ये हो गया साइड रैक एंगल। तो बस ये कॉन्सेप्ट माइंड में आप बैठा लेंगे कि क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर के साथ जो जो कोण बन रहा है वही है, या तो रैक एंगल होगा या कटिंग एज एंगल होगा या क्लियरेंस या रिलीफ एंगल, और एक हो गया नोज रेडियस। अब ये एक चीज़ इसमें आती है टूल सिग्नेचर, ये बहुत पूछ लिया जाता है और कंपटीशन वाले एग्जाम्स में भी बहुत ज़रूरी होता है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो टूल सिग्नेचर क्या होते हैं, एक ए एस ए है, फुल फॉर्म होता है अमेरिकन स्टैंडर्ड सिस्टम। इसके अनुसार जो single point cutting tool होता है इसके कोणों को एक निश्चित क्रम में व्यक्त किया जाता है, चाहे कोण कह लीजिए चाहे इनकी विशेषताओं को single point cutting tool की, उनको हमेशा एक निश्चित क्रम में व्यक्त करते हैं।
जैसे जो इंद्रधनुष के रंग होते हैं उनको एक निश्चित क्रम में व्यक्त किया जाता है, बैंजानी है पीनाला या विबग्योर, तो वैसे ही इसके जो कोण हैं या विशेषताएं एक निश्चित क्रम में व्यक्त किया जाता है, जिसे हम टूल सिग्नेचर कहते हैं। तो टूल सिग्नेचर का एक निश्चित क्रम क्या होता है? ये सबसे पहले बैक रैक एंगल आएगा, फिर साइड रैक एंगल आएगा, फिर एंड रिलीफ एंगल, फिर साइड रिलीफ एंगल, फिर एंड कटिंग एज एंगल, फिर साइड कटिंग एज एंगल, और फिर आता है नोज रेडियस। तो यानी कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। यानी ये सात जो कोण होते हैं या सात जो विशेषताएं होती हैं single point cutting tool की, उनको एक निश्चित क्रम में ही हम व्यक्त करते हैं, जिसे टूल सिग्नेचर के नाम से जानते हैं। नोज रेडियस जो होता है वो सबसे बाद आता है। शुरुआत सबसे पहले आपने देखा कि प्रत्येक एंगल के दो दो भाग हैं, जैसे रेक एंगल के दो हैं, back rake angle, side rake angle. ये रिलीफ एंगल के दो भाग हैं, end relief angle, side relief angle. Cutting edge angle के दो पार्ट हैं, end cutting edge angle, side cutting edge angle, और नोज रेडियस सबसे बाद में है। इसको याद करने के लिए मैंने एक हिंट आपको बताई है, रा रे कट नोज। तो रा का मतलब होता है रेक एंगल, तो रेक एंगल के दो भाग बांट दीजिए। फिर आरी का मतलब होता है ये आपका, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आरी का मतलब आप रिलीफ एंगल है, ठीक है बच्चों। तो ये आर ए मतलब रेक एंगल, आर ई मतलब रिलीफ एंगल, तो इसके दो भाग बांट लीजिए, end relief angle, side relief angle. और ये कटिंग एज एंगल के भी दो भाग में बांट लीजिए, end cutting edge angle, side cutting edge cutting edge angle. और ये नोज हो गया, नोज रेडियस ये हो गई। तो दो दो चार दो छः और एक ये सात, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। तो रा रे कट नोज, ऐसे आप याद करेंगे तो आपको एक बार में याद हो जाएगा। अब एक उदाहरण देख लेते हैं। ये देखिए टूल सिग्नेचर मान लीजिए दे दिए zero dash five dash six dash eight dash fourteen dash sixteen dash zero point nine. तो ये जीरो का मतलब क्या है, ये बैक रैक एंगल है जीरो डिग्री। नेक्स्ट पाँच आ रहा है यानी साइड रैक एंगल है पाँच डिग्री। सिक्स है इसका मतलब ये सिक्स डिग्री ये एंड रिलीफ एंगल है। एट मतलब है ये साइड रिलीफ एंगल है। फोर्टीन मतलब ये एंड कटिंग एज एंगल है। सिक्सटीन मतलब ये साइड कटिंग एज एंगल है। और जीरो पॉइंट नाइन मतलब ये नोज रेडियस है एम एम में। तो इस तरीके से ये कहलाता है टूल सिग्नेचर। आपको ये दे दी जाए तो आप इसमें से एंगल निकाल सकते हैं। आपसे पूछा जाए कि टूल सिग्नेचर है, इसका बताइए बैक रैक एंगल कितना होगा, आप तुरंत बता देंगे जीरो डिग्री। आपसे पूछा जाए एंड कटिंग एज एंगल कितना होगा, आप बता देंगे चौदह डिग्री। ये होता है इसमें टूल सिग्नेचर का कॉन्सेप्ट। तो बच्चों अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है वो है ब्रोचिंग। तो ब्रोचिंग ऑपरेशन में बच्चों क्या होता है, जो Cutting Tool यूज होता है उसको कहते हैं ब्रोच, और यह एक multipoint cutting tool यानी कि बहुबिंदु कटाई औजार होता है। तो ब्रोचिंग एक मशीनिंग प्रक्रम है जिसमें बहुबिंदु कटाई औजार यानी कि multipoint cutting tool जिसे हम ब्रोच कहते हैं, के द्वारा धातु को काटा जाता है। और आप देख पा रहे हैं ये सामने ब्रोच यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो देखिए कितनी एजेस है cutting, one two three four five, आप काउंट करते जाइए लाइन से। तो क्या हो गया, ये multi point cutting tool होता है। इसमें स्लॉट बनाने के लिए या फिर जैसे गियर है उसमें टीथ कट करने के लिए इस तरीके के या इंटरनल एक्सटर्नल स्लॉट्स बनाने के लिए ये ब्रोचिंग ऑपरेशन का प्रयोग किया जाता है। तो ब्रोचिंग का जो सिद्धांत है आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये कटिंग मोशन है, इसमें रेसिप्रोकेटिंग गति ये करता है ब्रोचिंग ऑपरेशन में। और फिर ये देखिए इसके जो कटिंग टीथ हैं इनके द्वारा धातु को रिमूव किया जाता है। इस तरीके से देखिए, जैसे हम यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये स्लॉट जैसे कट करना है तो ये कटिंग इन फीड जब हम देंगे तो इस तरीके से इसके द्वारा ये धातु को रिमूव करके जो वांछित आकृति का जो स्लॉट है आकार का वो बनाया जाता है। इसके अगर हम नोमेनक्लेचर की बात करें तो आप देख पा रहे हैं कि जैसे पुल टाइप का ये आप अभी देख पा रहे हैं तो ये पुल एंड मतलब इसको पकड़ करके खींचा जाता है। इसको क्या है, ये फ्रंट पायलट कहलाता है। ये इसकी नेक है, नेक एक यहाँ पे नाम लिख देना है। ये इधर आप देख पा रहे हैं कटिंग टीथ हैं, तो ये कटिंग टीथ के बाद ये सबसे लास्ट में जो होते हैं वो फिनिशिंग टीथ होते हैं, यानी फिनिशिंग देने के लिए। और ये सबसे पीछे जो होता है वो कहलाता है रियर पायलट। तो इस तरीके से यदि आपको इसकी नोमेनक्लेचर या इसका बनाने के लिए आता है ब्रोचिंग का या multi point cutting tool का किसी का भी, तो आप इसका बना सकते हैं, बहुत आसान है। पोलैंड यानी जिससे पकड़ के पुल किया जाता है, नेक, फ्रंट पायलट, सबसे पीछे जो होता है वो रियर पायलट, और बीच में कटिंग टीथ होते हैं। तो कटिंग टीथ और पीछे वाले जो टीथ होते हैं वो थोड़ा सा फिनिशिंग करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो बहुत आप देख पा रहे हैं कि बहुत महीन यानी कि पास पास है, और ये वाले आप देखिए थोड़ा दूर दूर हैं, तो इनको कहते हैं फिनिशिंग टीथ। तो ये पूरा है नोमेनक्लेचर किसका, आपका जो हमने अभी बात किया था ब्रोचिंग ऑपरेशन की, उसके लिए। और ये आप अभी देख पा रहे हैं ब्रोच। अब नेक्स्ट में जो बड़े महत्वपूर्ण टॉपिक हैं वो टू, दो टॉपिक और बचे हैं। एक तो आपका है टूल एवं कटर अनुरक्षण यानी tool and cutter maintenance क्या होता है। तो टूल एवं कटर अनुरक्षण से तात्पर्य उत्पादन कार्यों में प्रयुक्त कटाई औजारों एवं मशीनों के नियमित अनुरक्षण एवं सर्विसिंग से है। मेंटेनेंस का मतलब होता है अनुरक्षण, और सर्विसिंग आप जानते ही हैं, जैसे गाड़ी की सर्विसिंग कराते हैं तो इसी तरीके से टूल एवं कटर का नियमित रूप से मेंटेनेंस यानी अनुरक्षण और सर्विसिंग बहुत जरूरी है। तो यही कहलाता है टूल एवं कटर अनुरक्षण। यानी इसमें हम क्या करते हैं, टूल एवं कटर अनुरक्षण में उत्पादन कार्यों में प्रयुक्त कटाई औजारों एवं मशीनों का नियमित अनुरक्षण एवं सर्विसिंग किया जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, कटाई औजारों एवं मशीनों के नियमित अनुरक्षण एवं सर्विसिंग से होता क्या है, आखिर क्यों किया जाता है। तो कटाई औजारों के एवं मशीनों के नियमित अनुरक्षण एवं सर्विसिंग से टूल एवं मशीनें अपनी अधिकतम दक्षता के साथ कार्य करते हैं, अगर आप नियमित अनुरक्षण और सर्विसिंग करते हैं। दूसरा है जो टूल है और जो मशीनें हैं उसके जीवन काल में वृद्धि हो जाती है, यानी उसकी जो टूल लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो टूल एवं मशीनों के जीवन काल में वृद्धि होती है, उच्च गुणवत्ता के उत्पाद प्राप्त होते हैं और डाउन टाइम कम होता है। डाउन टाइम मैंने आपसे बताया था कि जितनी देर के लिए प्रोडक्शन ठप हो जाता है, प्रोडक्शन रुक जाता है, उसे कहते हैं डाउन टाइम। तो ये बच्चों ये सारे फायदे हैं, इसीलिए हमको नियमित अनुरक्षण और सर्विसिंग बहुत ज़रूरी है। जो Cutting Tools हैं या जो मशीनें हैं जो उत्पादन कार्य में प्रयुक्त हो रही हैं, क्या है, टूल एवं मशीनें अपनी अधिकतम दक्षता के साथ कार्य करते हैं। टूल एवं मशीनों का जीवन काल में वृद्धि होती है, उच्च गुणवत्ता के यानी हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं और डाउन टाइम कम होता है, यानी वो टाइम जिसमें उत्पादन ठप होता है तो वो कम हो जाता है, उसकी नौबत नहीं आती है उत्पादन ठप होने की। अब ये बात करते हैं टूल एवं कटर अनुरक्षण में यह सुनिश्चित किया जाता है कि कटाई औजारों एवं मशीनों का नियमित अनुरक्षण एवं सर्विसिंग होती रहे। तो हमको कटर टूल एवं कटर अनुरक्षण करना है तो नियमित रूप से हमको क्या करना पड़ेगा, उसका अनुरक्षण और सर्विसिंग हमको करते रहना पड़ेगा। इसके अंतर्गत और क्या आता है, जो कटाई औजारों की धार है उसको तीक्ष्ण यानी कि शार्प किया जाता है। जब कोई कटाई औजार है लगातार यूज में आएगा तो उसकी धार क्या होगी, कुंद हो जाएगी। तो इसके अंतर्गत क्या करते हैं, वो जो कुंद हुई धार है उसको तीक्ष्ण यानी कि शार्प किया जाता है। इसके साथ साथ में आवश्यकता पड़ने पर कटाई औजारों को बदलकर नया टूल लगाया जाता है। कई बार टूल बहुत पुराना हो जाता है, घिस चुका होता है, तो उसको नया शार्प करने से, तीक्ष्ण करने से फायदा नहीं रहता है। अब वो काम करते हुए वो टूट जाए, ब्रेक हो जाए, इससे अच्छा है कि उसको बदल करके फिर हम नया टूल लगा लेते हैं। तो जब वो बदलने योग्य स्थिति में हो जाता है तो उसको क्या करते हैं, बदल दिया जाता है। तो टूल एवं कटर अनुरक्षण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पद हैं, वो आपको जरूर याद रखना है। मेन मेन हेडिंग आपको लिख लेना है और उन्हीं को याद रखना है। एक्सप्लेन आप खुद से कर सकते हैं। जैसे कटाई औजारों की नियमित सफाई, तो कीप टूल्स क्लीन रेगुलरली। जो भी टूल्स यूज हो रहे हैं या मशीनें, उनकी नियमित साफ सफाई बहुत जरूरी है। और यदि उनमें किसी भी तरीके का कचरा या मलबा, जिसे हम डेब्रिस कहते हैं, वो है तो उसको पूरी तरह से उससे हमको मुक्त रखना है। तो ये पहला जो स्टेप है कटर टूल एवं कटर अनुरक्षण का, वो क्या है, कटाई औजारों की नियमित सफाई। दूसरा है टूट फूट की चेक करना, चेक फॉर डैमेज। टूल को उपयोग में लाने से पूर्व टूट फूट जरूर चेक कर लेनी चाहिए, क्योंकि इससे उत्पाद की गुणवत्ता प्रभावित हो सकती है। अगर टूट फूट है किसी भी तरीके की टूल में और आप उसको अचानक यूज करने लगते हैं तो क्या होगा, उससे जो प्रोडक्ट है, जो उत्पाद आप बना रहे हैं, उसकी सतह खराब हो सकती है और वो क्या हो सकता है, उत्पाद आपका खराब हो सकता है, उसकी गुणवत्ता प्रभावित हो सकती है। इसलिए उपयोग करने से पूर्व प्रत्येक जो Cutting Tool है, मशीन है, उसको जरूर चेक कर लेना चाहिए, कहीं उसमें कोई टूट फूट या डैमेज तो नहीं है। तीसरा है बच्चों, कटाई औजार की धार को नियमित रूप से तीक्ष्ण करते रहना चाहिए, यानी नियमित उपयोग के कारण कटाई औजार की धार कुंद हो जाती है। अतः उच्च सतह परिष्करण हेतु उपयोग से पूर्व कटाई औजार की धार को नियमित रूप से तीक्ष्ण करना चाहिए।
चौथा है बच्चों, घिस चुके औजारों को बदलना, रिप्लेस वॉरन टूल्स। जो कटाई औजार पूरी तरह से घिस चुके हैं या खरे खराब हो चुके हैं, उन्हें बदल करके नया टूल प्रयोग में लाना चाहिए, क्योंकि चलते हुए अगर वो बीच में टूट जाएगा तो उससे क्या होगा, उत्पादन बाधित हो सकता है। इसलिए जो बदलने योग्य होते हैं उनको शुरू से प्रोडक्शन स्टार्ट होने से पूर्व ही बदल करके नया टूल लगा दिया जाता है। पांचवा है, जॉब के लिए सही टूल का प्रयोग करना चाहिए। Use the correct tool for the job. Job आप किस तरीके का बना रहे हैं, तो किस साइज और शेप का आपको Cutting Tool यूज करना चाहिए, वो मैनुअल के हिसाब से, बिल्कुल जॉब के हिसाब से ही आपको Cutting Tool का प्रयोग करना चाहिए। छठा है, गतिमान अंगों का नियमित स्नेहन यानी लुब्रिकेट मूविंग पार्ट्स रेगुलरली। जो भी घूमने वाले पार्ट्स हैं किसी भी मशीन में या कहीं भी, तो उनमें टूट फूट से बचाव के लिए जरूरी है कि गतिमान अंगों का नियमित स्नेहन या लुब्रिकेशन होता रहे। यदि नियमित लुब्रिकेशन होता रहेगा तो फिर मशीन अंगों में या टूल्स में किसी तरीके की टूट फूट की संभावना नहीं रहेगी और वो स्मूथली वर्क करेंगे। सातवां है बच्चों, टूल्स को उचित स्थान में रखना चाहिए। टूल्स का जो स्टोरेज है, यानी काम से निकाल करके हमने रख दिया या स्पेयर में टूल्स रखे हैं, तो टूल्स को सदैव सूखी यानी ड्राई स्थान पर, साफ सुथरी जगह पर रखना चाहिए या स्टोर करना चाहिए, जिससे धूल ना लगने पाए, जंग ना लगने पाए और इस तरीके के जो हानिकारक प्रभाव हैं वातावरण के या अन्य तरीके के, उनसे टूल्स को बचाया जा सके। इसलिए टूल्स को हमेशा उचित स्थान में सुरक्षित रखना चाहिए। स्टोर करने का जो तरीका है वो बिल्कुल सूखी जगह में, साफ सुथरी जगह में, जहां पर धूल और जंग लगने की या पानी गिरने की इस तरीके की संभावना ना हो। तो ये आपने पढ़े सात स्टेप टूल्स के अनुरक्षण से संबंधित। तो जो भी टूल्स एंड मशीन्स हैं, उनको टूल्स या कटर्स हैं, उनको हमको किस तरीके से अनुरक्षण करना है, किस तरीके से सर्विसिंग करनी है और उसके सात स्टेप्स क्या हैं, उससे फायदे क्या हैं, वो आपने पूरा का पूरा देखा। अगला और नेक्स्ट टॉपिक है आपका, वो है टूल्स की रीग्राइंडिंग एवं lapping, यानी regrinding and lapping of tools. तो आइए इसको एक एक करके समझ लेते हैं ये आखिर क्या होता है। आपको पता है कि समय के साथ घिसाव तथा टूट फूट के कारण कटाई औजार की धार कुंद हो जाती है तथा उसके आकार और आकृति में भी परिवर्तन हो जाता है। भाई लगातार टूल वर्क कर रहा है तो समय के साथ वो घिसेगा भी, हो सकता है समय के साथ उसमें थोड़ी बहुत कोई टूट फूट भी हो जाए तो उसकी धार भी कुंद हो जाती है लगातार वर्क करने के कारण। और कई बार क्या होता है उसकी आकार आकृति में भी परिवर्तन आ जाता है। तो एक बात निश्चित है, अतः कताई औजार की धार को तीक्ष्ण करने यानी शार्प करने तथा उसके आकार या आकृति को वास्तविक स्थिति में लाने के लिए ही रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन किया जाता है। तो जो लगातार उपयोग के कारण Cutting Tool की या कटाई औजार की धार जो कुंद हो जाती है और जो उसकी आकार आकृति में परिवर्तन हो जाता है, उसको धार को तीक्ष्ण करने और उसको वास्तविक स्थिति में लाने के लिए उसकी आकार आकृति को ही ये ऑपरेशन जो रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन है वो किया जाता है। तो दोनों ऑपरेशन अलग अलग है, हम एक एक करके भी अभी बात करेंगे तो आप इसमें समझ जाएंगे। ग्राइंडिंग ऑपरेशन आप प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में भी पढ़ा होगा, ये वही रीग्राइंडिंग है और ये lapping ऑपरेशन भी आपने पढ़ा होगा, बस हमको उसको दोबारा एक बार देख लेना है। तो रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन में बहुत सूक्ष्म मात्रा में पदार्थ को काटकर कटाई औजार की धार को तीक्ष्ण किया जाता है तथा उसके आकार या आकृति को वास्तविक स्थिति में लाया जाता है। ये हम करते हैं रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन के द्वारा। अब ये रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन के अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशंस क्या हैं, तो रीग्राइंडिंग lapping के सबसे पहले तो कटाई औजार की, चूंकि हम टूल्स इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं तो drill हो गया, milling cutter हो गया, single point cutting tool हो गया, ये इत्यादि के मरम्मत एवं अनुरक्षण यानी रिपेयर एंड मेंटेनेंस में इनका प्रयोग किया जाता है, जो कि हम पढ़ रहे हैं। इसके साथ साथ में जानकारी के लिए आपको बता दूं कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी आपका जैसे क्रैंक शाफ्ट है, कैम शाफ्ट है, वाल्व इत्यादि की सतह का परिष्करण एवं विमीय यथार्थता हेतु भी ये रीग्राइंडिंग और lapping ऑपरेशन प्रयोग किया जाता है। इसी तरीके से वायुयान से संबंधित इंडस्ट्री में जो एरो स्पेस इंडस्ट्री होती है उनमें टरबाइन की ब्लेड हो गया, बेयरिंग इत्यादि का सतह परिष्करण एवं जो विमीय यथार्थता में वृद्धि करनी होती है वो भी इन्हीं ऑपरेशन के द्वारा किया जाता है। इसके साथ साथ में जो मेडिकल इंडस्ट्रीज हैं वो उसमें जो सर्जिकल टूल्स और अन्य उपकरण उपयोग होते हैं उनके सतह परिष्करण एवं विमीय यथार्थता के लिए भी इनका lapping और ये जो रीग्राइंडिंग है उसका प्रयोग किया जाता है। इसी तरीके से ऑप्टिकल इंडस्ट्री में यानी लेंस हो गया, मिरर यानी शीशा और दूसरे जो ऑप्टिकल उपकरण हैं उनकी सतह परिष्करण और विमीय यथार्थता में वृद्धि के लिए भी हम ये रीग्राइंडिंग और lapping ऑपरेशन का प्रयोग करते हैं। लेकिन अभी विषय के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट हमको बताना है वो ये बताना है कटाई औजार इंडस्ट्री में drill, milling cutter, single point cutting tool इत्यादि के मरम्मत, अनुरक्षण एवं सर्विसिंग के लिए हम क्या करते हैं, रीग्राइंडिंग एवं lapping ऑपरेशन का प्रयोग करते हैं। अब ये रीग्राइंडिंग एवं lapping के लाभ क्या हैं, advantages of regrinding and lapping. एक तो सतह परिष्करण प्राप्त होती है, निम्नलिखित इसके लाभ हैं। सतह परिष्करण यानी सरफेस फिनिश प्राप्त होती है, तो सरफेस फिनिश क्या होती है, बढ़ जाती है ऊपर की तरफ एरो। विमीय यथार्थता, डायमेंशनल एक्यूरेसी, बताया ना कि आकार और आकृति में परिवर्तन हो जाता है कई बार लगातार उपयोग के कारण, तापमान के कारण, टूट फूट के कारण, तो उसकी डायमेंशनली उसको एक्यूरेट बनाने के लिए यानी उसको वास्तविक आकार और आकृति में लाने के लिए भी ये किया जाता है। तो विमीय रूप से उसको यथार्थ करने के लिए भी इसका प्रयोग होता है, तो ये इसका दूसरा लाभ है। तीसरा है टूल के जीवन काल में वृद्धि होता है, यानी टूल जो लाइफ है वो बढ़ जाती है, यानी एरो का साइन ऊपर। घर्षण तथा घिसाव में कमी आती है, ठीक है। फ्रिक्शन एंड बियर क्या होता है, कम हो जाता है, तो नीचे इस तरह होगा साइन आपका। पांचवा है कम लागत, यानी अन्य अगर मशीनिंग प्रक्रमों की तुलना में देखें तो जो regrinding and lapping operation है वो सस्ता पड़ता है, उसकी लागत कम आती है। और छठवां है अच्छी दिखावट यानी अपीयरेंस जो है वो बढ़ जाता है। आप देखिए lapping ऑपरेशन के द्वारा जो सतह है बिल्कुल चमचमाने लगती है शीशे की तरह, ऐसा लगता है कि बिल्कुल नया अभी मार्केट से निकल के आया है। तो अभी मैं आपको उदाहरण भी बताऊंगा तो आप उससे समझ जाएंगे कि lapping ऑपरेशन में क्या होता है, और ग्राइंडिंग में तो आप समझ ही जाएंगे। तो आइए अब पहले अलग अलग दोनों को देख लेते हैं। री ग्राइंडिंग, तो री शब्द अगर आप हटा दें तो ग्राइंडिंग आप ऑपरेशन जानते हैं। ग्राइंडिंग पहिए, ग्राइंडिंग व्हील का प्रयोग किया जाता है, उसमें अब्रेसिव पार्टिकल्स या अब्रे जो अपघर्षी कण होते हैं उनका एक बना पहिया होता है, जिसको ए, कोई भी सतह को एक्यूरेट करने के लिए, सरफेस फिनिश करने के लिए हम उसका प्रयोग करते हैं। तो रीग्राइंडिंग ऑपरेशन है वो कहाँ किया जाता है? ग्राइंडिंग ऑपरेशन में, इस ग्राइंडिंग मशीन में किया जाता है। ग्राइंडिंग मशीन होती है, उसमें ग्राइंडिंग पहिया लगा होता है, वो घूमता है और उसके संपर्क में फिर वर्क पीस को लाया जाता है। तो इसमें क्या होता है, ग्राइंडिंग व्हील यानी हिंदी में उसको आप घर्षी पहिया भी कहते हैं, का प्रयोग सूक्ष्म मात्रा में पदार्थ को काटकर कटाई औजार की धार को तीक्ष्ण यानी शार्प तथा उसके आकार आकृति को एक्यूरेट किया जाता है यानी यथार्थ किया जाता है। तो जो ग्राइंडिंग व्हील होता है या घर्षी पहिया होता है, इसमें चित्रानुसार घूमते हुए पहिए के रूप में एक कटाई औजार होता है, यानी जो घूमता हुआ पहिया होता है वो कटाई औजार का कार्य करता है। बहुत सारे छोटे छोटे अपघर्षी कण उसमें लगे होते हैं, तो एक तरीके से आप कह सकते हैं multi point cutting tool उसको, जिसे अपघर्षी कणों को आपस में जोड़कर बनाया जाता है। तो बॉन्ड करके उसको अपघर्षी कणों को हम इस पहिए को बनाते हैं। तो ग्राइंडिंग व्हील को बनाने के लिए एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड तथा हीरा इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। अब देख लेते हैं चित्र क्या है, ये आप देख पा रहे हैं, ये ग्राइंडिंग प्रोसेस कहते हैं। ये देखिए इस पहिए को ध्यान से देखिए, ये ग्राइंडिंग व्हील है, ये आप घर्षी पहिया है। छोटे छोटे कण बाहर की तरफ निकले होते हैं, जैसे आपने देखा होगा जो कैंची में धार देने वाले, हंसिया में धार देने वाले, जो पैर से पैडल चलाते हैं, घरों में भी घूमते रहते हैं, आपने कभी धार दी होगी, कैंची में धार दिला दो। और घरों में जो इस तरीके के उपकरण होते हैं उनमें चाकू में, छुरियों में, हंसिए में धार देने के लिए ये पहिए का प्रयोग किया जाता है। तो ये वही है अपघर्षी पहिया है। देखो बच्चों लगातार ये घूमता है, इसके संपर्क में वर्क पीस को लाया जाता है। तो ये छोटे छोटे जो अपघर्षी कण है वो बहुत तेजी से क्या करते हैं, बहुत महीन रूप से धातु कणों को क्या करते हैं, काट कर अलग कर देते हैं और सतह को बिल्कुल चिकना, स्मूथ और डायमेंशनली एक्यूरेट, बिल्कुल यथार्थ उसकी विमाओं को कर देते हैं। ठीक है बच्चों, ये देखिए प्रैक्टिकल हो रहा है। जब तेजी से पहिया घूमता है, सतह को संपर्क में लाया जाता है, तो इस तरीके से देखिए चिंगारी निकलती है और वो सतह बिल्कुल स्मूथ हो जाती है, बिल्कुल फ्लैट हो जाती है। तो ये ग्राइंड, रीग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग का ही रूप है। कहने का मतलब ग्राइंडिंग के बाद जब एक्यूरेट करने के लिए या सतह परिष्करण के लिए प्रयोग किया जाए तो उसी को हम कह रहे हैं रीग्राइंडिंग शब्द का हम प्रयोग कर दिया। तो ये अपने पढ़ा हुआ कॉन्सेप्ट है, एज ए मैकेनिकल इंजीनियर बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये ग्राइंडिंग ऑपरेशन है और चूंकि हम ये डायमेंशनल एक्यूरेसी के लिए, सतह परिष्करण के लिए प्रयोग कर रहे हैं, तो रीग्राइंडिंग शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। ये है एक्चुअल मशीन वर्क करते हुए।
अब बात कर लेते हैं lapping ऑपरेशन की। तो lapping ऑपरेशन को हम समझ लेते हैं। ये देखिए lapping ऑपरेशन का मैं सबसे सिंपल और बढ़िया उदाहरण आपको बताता हूं। घरों में आपने देखा होगा कि जो महिलाएं हैं चांदी की पायल पहनती हैं या अन्य आभूषण पहनती हैं तो समय के साथ वो काले पड़ जाते हैं या उनकी जो चमक है वो कम हो जाती है। तो जब ज्वेलरी शॉप पे जाते हैं, जो ज्वेलर्स यानी आभूषण विक्रेताओं के पास, तो वो क्या करते हैं, एक पाउडर लेते हैं और मान लीजिए पायल का उदाहरण लिए तो पाउडर को उसमें पायल में जोर जोर से रगड़ते हैं कपड़े से या हाथ से, और थोड़ी देर में आप देखते हैं कि पायल बिल्कुल चमचमाने लगती है या सोने का जो आभूषण है बिल्कुल चमचमाने लगता है। तो वो जो पाउडर है वो क्या करता है, मीडियम का कार्य करता है। तो पाउडर की जगह कई बार स्लरी का भी यूज किया जा सकता है और वो क्या करता है, बहुत माइक्रो लेवल पर, महीन लेवल पर कणों को हटाकर बिल्कुल फ्लैट कर देता है और बिल्कुल सतह को बिल्कुल चमकदार बना देता है, यानी सतह बिल्कुल चमचमाने लगती है। तो इसको बच्चों हाथ द्वारा भी किया जा सकता है, यदि छोटे लेवल पर या बहुत स्मॉल लेवल पर करना है तो पाउडर अगर मीडियम मिल जाए, कपड़े से पकड़ के ही हम उसको रगड़ दें तो भी वो बिल्कुल बढ़िया उसको फ्लैटनेस आ जाती है और शाइनिंग बिल्कुल आ जाती है। एक तरीके से पॉलिशिंग ऑपरेशन भी आप इसको कह सकते हैं। तो हैंड lapping हो गया। मशीन में भाई बड़े लेवल पर जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में है या बड़ी बड़ी जो टूल इंडस्ट्रीज हैं उनमें अगर हमको करना है तो मशीन lapping का प्रयोग किया जाता है। हाई लेवल की एक्यूरेसी चाहिए तो ऑटोमेटिक मशीनें होती हैं, उसमें लगा दिया जाता है, ऑटोमेटिक वो घूमता रहता है। तो ये हैंड lapping कहेंगे, ये मशीन lapping जब मशीन में हम ये lapping ऑपरेशन कर रहे हैं तो ठीक है बच्चों, ये अब आप समझ गए होंगे। तो ये अब्रेसिव पाउडर जो यूज किया जा रहा है वो क्या है एक्चुअल में, एक अब्रेसिव पाउडर, उसमें छोटे छोटे महीन महीन पार्टिकल्स हैं, कण हैं, जब रगड़ रगड़ा जाता है कपड़े के साथ तो बहुत माइक्रो लेवल पे छोटे छोटे कणों को बिल्कुल वो करके उसको सतह को समतल कर देते हैं और सतह को बिल्कुल चमकदार बना देते हैं, बिल्कुल मिरर की तरह कई बार सतह चमकने लगती है। तो क्या होता है, कटाई औजार यानी Cutting Tools में उच्च स्तरीय सतह परिष्करण यानी हाई लेवल की सरफेस फिनिश तथा समतलता यानी फ्लैटनेस प्राप्त करने के लिए lapping का प्रयोग किया जाता है। यानी to achieve high level of surface finish and flatness in cutting tool हम क्या करते हैं, ये ऑपरेशन हम संपादित करते हैं। ठीक है बच्चों, तो lapping ऑपरेशन जो मैंने एक सिंपल उदाहरण देकर के बताया, अब आप समझ गए होंगे। तो lapping प्रक्रिया में एक टूल जो कि diamond या सिलिकॉन कार्बाइड का बना होता है उसे सतह से रगड़ा जाता है, जिससे सतह से उभार, जो उभरी हुई चीजें होती हैं, उभार स्पॉट बने होते हैं या जो त्रुटियां होती हैं, इंपरफेक्शंस होते हैं, वो दूर हो जाती हैं तथा सतह बिल्कुल चिकनी, एक समान तथा चमकदार हो जाती है। तो ये बच्चों पूरा ऑपरेशन है किसका, lapping का। अब इसके तो दोनों के दोनों आपने देखे कि regrinding तथा lapping दोनों को आवश्यकता अनुसार हाथ द्वारा भी कर सकते हैं अथवा मशीन द्वारा भी किया जा सकता है। दोनों के केस में है। ग्राइंडिंग की बात, रीग्राइंडिंग का वो जनरली ग्राइंडिंग मशीन ही होती है, एक छोटे लेवल की भी होती है, छोटे छोटे हैंड जो ग्राइंडर होते हैं, इसके अलावा बड़े बड़े ग्राइंडर भी होते हैं, इंडस्ट्रीज में यूज होते हैं। और lapping ऑपरेशन मैंने आपसे बताया, आभूषणों की शॉप में, घरों में पाउडर ला करके हम हाथ से या कपड़े से रगड़ते हैं और उस सतह को फ्लैट और चमकदार बना देते हैं, तो वो एक lapping ऑपरेशन का उदाहरण है। यही चीज़ की जाती है टूल के साथ। तो ये बच्चों सिलेबस, पूरा सिलेबस के अनुसार जो भी Chapter 1 में था थोड़ा बड़ा जरूर है सिलेबस, लेकिन पूरा हमने बहुत कॉन्सेप्चुअल आपने देखा कि जो चीज़ें निकल करके आई हैं वो वही चीज़ें हैं जो पहले प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में हम पढ़ चुके हैं, ज़्यादातर चीज़ें। अब कुछ नई चीज़ें आपको मिलेंगी वो चैप्टर टू और थ्री में मिलेंगी। तो एक चैप्टर हमारा ख़त्म हो चुका है, चैप्टर टू का भी एक वीडियो हम देखेंगे और चैप्टर थ्री का भी एक वीडियो देखेंगे। उसके बाद हम जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स हैं हम उनको सॉल्व करेंगे, यानी पूरा हमको कॉन्सेप्ट अपना क्लियर कर लेना है, माइंड में बैठा लेना है और बिल्कुल सही मायने में हमको एक प्रोडक्शन इंजीनियर बन करके निकलना है। तो आप सभी को मैं धन्यवाद देता हूं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।